Hello everyone, welcome to MS Education TV. इस वीडियो में class 12 physical education के ऑब्जेक्टिव यानी कि वन मार्क्स के जो क्वेश्चन उनको डिस्कस करेंगे। ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट देखें। यदि आपको किसी और सब्जेक्ट के भी ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन देखने हैं तो आप मेरे Youtube चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, सन 2028 में ओलंपिक खेल कहाँ आयोजित होंगे? तो इसका राइट आंसर है लॉस एंजल्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योग कामधेनु है, यह किसका कथन है? तो इसका राइट आंसर है डॉक्टर संपूर्णानंद का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राष्ट्रीय खेल पुरस्कार में साढ़े सात लाख रुपए की राशि प्रदान की जाती थी? तो इसका राइट आंसर है राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। अब इस राशि को बढ़ा के जो है पच्चीस लाख रुपए कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 1980 के उपरांत शारीरिक पुष्टि का कौन सा घटक नहीं माना जाता है? तो इसका राइट आंसर है agility, A G I L I T Y, agility. Next question है, बच्चा सामाजिकता का प्रथम पाठ कहाँ से सीखता है? तो ये अपनी फैमिली यानी कि परिवार से सीखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिगामेंट की चोट कौन सी होती है? तो मोच को जो है लिगामेंट की चोट बोलते हैं, जिसको बोलते हैं sprain, S P R A I N, sprain यानी कि मोच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुंभक का क्या अर्थ है? तो इसका मतलब होता है श्वास को रोक कर रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण नियम का नहीं है? तो इनमें से आपको कौन सा बताना है कि जो उदाहरण नियम का नहीं है। तो इसमें जो सत्य है ये क्या नहीं है, नियम का उदाहरण नहीं है, तो सी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रोणाचार्य पुरस्कार किस वर्ष प्रारंभ किया गया था? तो ये किया गया था उन्नीस सौ पिचासी में, तो इसमें जो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किशोरावस्था बड़े दबाव व तनाव, तूफान व विरोध की अवस्था है, यह कथन किसका है? तो इसमें से जो है कौन से का भी नहीं है, तो उपरोक्त में से कोई भी नहीं, डी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक शारीरिक पुष्टि का घटक नहीं है? तो इसमें से कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। तो हृदय वाहिका सहन क्षमता यानी कि जो है कार्डियोवैस्कुलर एंडोरेंस, ये क्या नहीं है, ये शारीरिक पुष्टि का एक घटक नहीं है, यानी कि हृदय वाहिका सहन क्षमता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिधि प्रशिक्षण विधि का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये किया था मॉर्गन व एडमसन ने, तो बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक ओलंपिक खेलों के खेलों को शुरू करने का श्रेय किसे जाता है? तो ये जाता है पियरे बैरन डी कोबर्टिन को, पियरे बैरन डी कोबर्टिन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक झंडे में छल्ले कितने महाद्वीपों का प्रतिनिधित्व करते हैं? तो ये करते हैं पांच का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घर परिवार विद्यालय व महाविद्यालय किस प्रकार के संगठन हैं? तो किस प्रकार के संगठन है? सामाजिक संगठन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी क्रिया में शरीर का तापमान सामान्य हो जाता है? तो कूलिंग डाउन या फिर इसको लिवरिंग डाउन बोलते हैं, जिसमें जो है शरीर का तापमान सामान्य हो जाता है, कूलिंग डाउन या फिर लिवरिंग डाउन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक झंडे का रंग कैसा होता है? तो इसका जो रंग है सफ़ेद होता है, वाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर को किस इकाई में मापा जाता है? तो शरीर को जो है डाइंस बोलते हैं या फिर इसको pounds, P O U N P O U N D S pounds, या फिर इसको बोलते हैं D Y N S dynes. Next question देखिए, किस प्रकार के व्यायामों में गति स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं पड़ती है? तो किसमें नहीं पड़ती? इसको बोलते हैं आइसोमेट्रिक व्यायाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वास्थ्य प्रथम पूंजी है, यह किसका कथन है? तो यह कथन किसका हो जाएगा? जो है आर डब्ल्यू इमरसन का। तो इसमें जो है ए ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से पुष्टि के विकास का साधन कौन सा है? तो इसमें देखिए यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो इसमें देखिए खेलकूद भी सही है, जॉगिंग भी सही है, तालबद्ध व्यायाम भी सही है। तो इसमें डी ऑप्शन राइट हो जाएंगे, उपरोक्त सभी। सभी क्या है? पुष्टि के विकास के साधन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आइसोकाइनेटिक व्यायामों को किसने विकसित किया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पेरिन ने, सी ऑप्शन इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सी कौन सा अस्थि भंग है जिसमें टूटी हुई अस्थि आंतरिक अंग या अंगों को भी हानि पहुंचा देती है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जटिल अस्थि भंग, यानी कि सी ऑप्शन इसमें राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2028 के ओलंपिक खेल कहाँ आयोजित किए जाएंगे? तो यह भी बताया था, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Los Angeles. Next question देखिए, एडोलसेकर का क्या अर्थ है? तो इसका अर्थ होता है परिपक्वता की ओर बढ़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिव और शक्ति के बारे में भेद ज्ञान ही योग है, यह कथन किसका है? तो यह कथन किसका है? आगम का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेचक का क्या अर्थ है? तो इसका मतलब होता है श्वास को बाहर निकालना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम प्राचीन ओलंपिक खेल कहाँ आयोजित किए गए थे? तो ये किए गए थे जो है ओलंपिया घाटी एथेंस में, सबसे पहले जो है ओलंपिक खेल आयोजित किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन ओलंपिक खेलों को किसने बंद किया था? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजा थियोडोसियस ने, राजा थियोडोसियस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समूह की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो परिवार क्या है? समूह की सबसे छोटी इकाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परिधि प्रशिक्षण विधि का प्रतिपादन किस सन में किया गया था? तो ये किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन में, 1957। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अष्टांग योग के अंग का उदाहरण नहीं है? तो इनमें से कौन सा नहीं है? योग निद्रा, डी ऑप्शन इसका याद जो राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक शपथ का सर्वप्रथम प्रयोग कौन से ओलंपिक खेलों में किया गया था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे 1920 में, बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार कब शुरू किया गया? तो अर्जुन पुरस्कार जो है उन्नीस सौ इकसठ में शुरू किया गया था, तो बी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस खेल पुरस्कार को हरियाणा के राज्यपाल के द्वारा प्रदान किया जाता है? तो किसको किया जाता है? भीम पुरस्कार को। डी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्यालय स्वास्थ्य कार्यक्रम का अंग है? तो कौन सा है? तो देखिए स्वास्थ्यपूर्ण विद्यालय जीवन ये भी सही है, विद्यालय स्वास्थ्य सही है भाई ये भी सही है, स्वास्थ्य निर्देशन ये भी सही है, तो उपरोक्त सभी। डी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्राचीन ओलंपिक खेलों को किसने रोक दिया था? तो यह भी रिपीट हो चुका अपना क्वेश्चन, राजा थियोडोसियस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्टियस का क्या अर्थ है? तो इसका मतलब होता है अधिक शक्तिशाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, युज शब्द का क्या अर्थ है? तो इसका जो है अर्थ होता है क्या होता है? जोड़ना या फिर मिलाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्रोणाचार्य पुरस्कार किस वर्ष शुरू किया गया था? ये किया गया था उन्नीस सौ पिचासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जॉगिंग के लिए सतह कैसी होनी चाहिए? तो जॉगिंग के लिए जो है समतल सतह होनी चाहिए, बिल्कुल फ्लैट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांसपेशीय रेशे कितने प्रकार के होते हैं? तो ये दो प्रकार के होते हैं मांसपेशीय रेशे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूरक का क्या अर्थ है? तो पूरक का अर्थ क्या होता है? सांस लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में बूम जो है भीम पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? तो किसके द्वारा किया जाता है? ये राज्यपाल के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक गतिशील शक्ति का भाग नहीं है? तो कौन सा नहीं है? स्थिर शक्ति। डी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 2024 में ओलंपिक खेल कहाँ आयोजित किए जाएंगे? तो ये कहाँ पे आयोजित किए जाएंगे? पेरिस में। ये ऑप्शन इसका राइट है। ये आपको ध्यान रखना है, 2024 की बता रखी है, पहले 2028 की बताई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा अंग अष्टांग योग का नहीं है? तो इनमें से कौन सा नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा परमात्मा। डी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे मुलायम ऊतकों की चोटों में शामिल किया जाता है? तो किसे किया जाता है? देखिए कंट्यूशन भी सही है, मोच भी सही है, रगड़ भी सही है, तो इसमें जो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट, यानी कि उपरोक्त सभी। तो डी ऑप्शन इसका राइट हो जाएगा। यहाँ तक जो वीडियो अपनी कंप्लीट हो चुकी है, वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इसको जरूर शेयर करें। यदि आप मुझे Facebook, Instagram और Telegram पे फॉलो करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं। और यदि आपको किसी और सब्जेक्ट के भी ऑब्जेक्टिव यानी कि वन मार्क्स के क्वेश्चन की वीडियो देखनी है तो आप मेरे Youtube चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। Thanks for watching.